आप कहते हैं कि ये राजनीतिक नहीं है, लेकिन आपके जो राजनीतिक स्पीचर्स हैं, तेलंगाना में आपने कहा, जब आप आपने वाइदे गिनते हैं कि ये ये वाइदे हमने पूरे किये, तो C.A. भी उसमें है, तो हमारे एक वादा था कि देश के अर्थतंतर को सुध अर्थतंतर मत सुधारों पॉलिटिक्स करें हो, फिराजनीतिक कहां से हो गया, हम मानते हैं C.A. देश के हितमे हैं, इनका अधिकार है, इसलिए हमने दिया है, पॉलिटिक्स कहां से, वो भी कहना देना चाहिए, अगर राजनीतिक फाइदा है तो उनको कौन रोक रहा है, पर C.A. पे तो बहस हुआ नहीं, वो पास हो गया, उसके बाद, पास कैसे हो गया पार्लामेट में, पूरी बहस करी हैं, तो अगर 400 सीट आते हैं, तो क्या वो फुल लाइसन्स हो जाता है कि आपके हिसाब से, कि जनता ने कहा कि हमने आपको 400 सीट दिये, अब आप जो भी देश हित में समझें, वो गरते जाई है, लाइसन्स जिन्होंने उप्योग करें, हमने तो कभी नहीं करें, हमने तो जनता ने जब जब आसिरवाद दिया, बड़ी जिम्मेदारी के साथ देश चलाया, चाहिए अटल जी हो तो अनरेंद वहीं, इंदीरा गांधी ने एक ब साथ साल के बाद पबलिक के सामने जाना है, यहां समाप नहीं हो जाता है, यह आप कह रहे हैं, लेकिन जैसे फॉरेन मीडिया को अगर आप देखें, वो कह रहे हैं कि एक के बाद एक जो आपने किये, चाहिए ट्रिपल तलाक हो, 370 हो, CAA हो, एक सेकंड, फॉरेन मीडिया क है क्या? पर हमारे में हिंदू लौ भी तो है, सक्सेशन लौ है, इसका नाम हिंदू लौ है, वो देश का नागरिक कानूनी है, फिर मैं उसी सवाल पर आती हूं, चाहे CAA हो, UCC हो, या UCC हो, CAA हो या फिर 370 हो, ट्रिपल तलाक हो, यह सब आप, आपकी मजॉरिटी की से, यह सब smoothly हो गया, अगर आप 400 लेके राते हैं, तो फिर तो कुछ होरी हो सकता, in the sense की preamble तक आप बदल सकते हैं, socialism हटा देंगे, secularism हटा देंगे, हमारे सम्विदान की रचना करते वक्त, यह सारी चीजे बहुत सोच समझ कर बनाई गई हैं, तो मुझे बताइए, कि से तो उन्हें हटा दिया गया, तो हम भी नहीं करेंगे, उचित नहीं करेंगे, हम संयम नहीं रखेंगे, self-discipline नहीं रखेंगे, तो हमें भी बदल देंगे, यह तो कोई तरक नहीं हुआ, देखें, नरेंद्र मोधी के पास, इस देश के प्रधान मंतरी के पास, 10 साल का, एक ग्रेड पास्ट रेकोर्ड है और पचीस साल का प्लानिंग है, पचीस और साल, पचीस साल का प्लानिंग उन्होंने बनाया है कि 15 अगस्त 2047 को भारत पून विक्सित भारत होगा, और उन्होंने पहली बार सरकार की मदद से नहीं, देश के 130 करोड लोगों को आहवान ल मेरे नेता के आहवान पर पुरा देश आजे संकल्प से संकल्पीत होकर अमरूत काल के लिए तयार होकर खड़ा है, इसके साथ साथ इस देश में गुड गवर्ननस, इस देश के अर्थ तंत्रों को दुनिया के प्रमुखर तंत्रों में सुमार करना, दुनिया भर के टेक् सिक्सा वेवस्ता को दुनिया के साथ और दुनिया से आगे ले जाने का प्रयास करना यह सारी चीजे हमने करी है और यह भी हमारा एजंडा है मगर आप जब हमारे बासर में से कुछ चून लेती हो तो यही मुद्दे चूनती हो